नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी का न्यूज बुलेटिन। एक नजर अब तक की सुर्खियों पर।
हिमाचल प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने कांग्रेस के छह विधायकों को अयोग्य करार दिया है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा स्पीकर का यह फैसला तब आया है जब इसी हफ्ते मंगलवार को राज्यसभा की एक सीट के लिए हुए मतदान में कांग्रेस के इन छह विधायकों ने बीजेपी उम्मीदवार हर्ष महाजन के पक्ष में मतदान किया था। कुलदीप सिंह पठानिया ने बताया कि दल बदल विरोधी कानून के तहत छह विधायकों के खिलाफ उन्हें याचिका मिली थी। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार पर जो खतरे का अंदेशा लगाया जा रहा था उसको अब विक्रमादित्य सिंह ने ही खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा है कि पर्यवेक्षकों की बातचीत पूरी होने तक वो इस्तीफे के लिए दबाव नहीं डालेंगे। उन्होंने कहा कि पार्टी के व्यापक हित और एकता के लिए मैंने सुबह इस्तीफा दिया था, जिसे सी एम ने स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। मैं इस पर और दबाव नहीं डालना चाहूंगा। जिसके बाद कहा जा रहा है कि उन्होंने अपना इस्तीफा वापस ले लिया है। उनके बुधवार सुबह इस्तीफे के बाद राज्य की कांग्रेस सरकार के गिरने का अंदेशा जताया जाने लगा था। मध्य प्रदेश के पूर्व सी एम कमलनाथ ने बीजेपी में शामिल होने की अटकलों को खारिज किया है। उन्होंने कहा कि कभी मैंने बोला कि मैं बीजेपी में जा रहा हूं, क्या मैं पागल हो गया हूं? कमलनाथ ने कहा कि तरह तरह की अफवाहें फैलाई गईं, फैलाया गया कि कमलनाथ बीजेपी में जा रहे हैं। क्या मैंने कभी कहा कि बीजेपी में शामिल हो रहा हूं? क्या मैं पागल हो गया हूं? संदेश खाली में महिलाओं के यौन शोषण और लोगों के जमीन हड़पने के चर्चित मामले के मुख्य आरोपी शाहजहां शेख को पश्चिम बंगाल पुलिस ने गुरुवार की सुबह गिरफ्तार कर लिया। उसे नॉर्थ चौबीस परगना जिले के मीना खान इलाके से गिरफ्तार किया गया। आज उसे बसीरहाट कोर्ट में पेश किया जाएगा। वो करीब पचपन दिनों से फरार चल रहा था। उसे अब तक गिरफ्तार नहीं कर पाने के कारण कोलकाता हाई कोर्ट ने बंगाल पुलिस को जमकर फटकार लगाई थी और कहा था कि उसे तुरंत गिरफ्तार किया जाए। टी एम सी के नेता शाहजहां शेख को पश्चिम बंगाल की बशीरहाट कोर्ट ने दस दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया है। वकील राजा भौमिक ने समाचार एजेंसी ए एन आई से बात करते हुए ये जानकारी दी है। पश्चिम बंगाल पुलिस ने कहा है कि यह गिरफ्तारी ई डी की टीम पर हमले के मामले में की गई है। संदेश खाली यौन उत्पीड़न केस में ये गिरफ्तारी नहीं की गई है। भाजपा की केंद्रीय चुनाव समिति की पहली बैठक गुरुवार को पार्टी के दिल्ली स्थित केंद्रीय कार्यालय में होगी। लोकसभा चुनाव करीब है, ऐसे में ये बैठक बेहद महत्वपूर्ण मानी जा रही है। इस बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा, PM MODI, गृहमंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत कई वरिष्ठ नेता शामिल होंगे। प्राप्त जानकारी के मुताबिक ये बैठक शाम छह बजे से होगी। इसमें लोकसभा चुनावों के लिए कई उम्मीदवारों के नाम फाइनल किए जा सकते हैं।
एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म यानी ए डी आर की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि छह राजनीतिक दलों ने साल दो हज़ार बाईस तेईस की अपनी आय घोषित कर दी है, जो तीन हज़ार सतहत्तर करोड़ रुपए है। इसमें से लगभग दो हज़ार तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए बीजेपी की आय है। ए डी आर के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में छह राष्ट्रीय दलों की कुल आय का छिहत्तर दशमलव सात फीसदी हिस्सेदारी बीजेपी की ही है। कांग्रेस ने चार सौ बावन दशमलव तीन सात पाँच करोड़ रुपए की आय घोषित की है, जो इस फहरिस्त में दूसरे पायदान पर है। यह राशि छह दलों की कुल आय का चौदह दशमलव सात शून्य फीसदी है। कांग्रेस के अलावा B S P, Aam Aadmi party, national people's party और सी पी I am ने अपनी आय घोषित की है। लोकसभा चुनाव से पहले इंडियन एक्सप्रेस की मोस्ट पावरफुल इंडियन की लिस्ट में PM MODI पहले और गृहमंत्री अमित शाह दूसरे नंबर पर बने हुए हैं। ऐसा लगातार सातवें साल हो रहा है कि ये PM MODI और अमित शाह इस लिस्ट में नंबर एक और नंबर दो पर हैं। लिस्ट ये भी दिखाती है कि टॉप टेन नेताओं में chief justice D Y Chandrachud और बिजनेसमैन गौतम अडानी के अलावा सभी नाम बीजेपी और RSS से संबंध रखते हैं। विपक्ष के तीन अहम नेता राहुल गांधी, अरविंद केजरीवाल और ममता बनर्जी टॉप टेन नेताओं के बाद आते हैं। Samajwadi party के मुखिया akhilesh Yadav की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। पहले जयंत चौधरी ने उनका साथ छोड़ा, फिर स्वामी प्रसाद मौर्य ने, फिर सलीम शेरवानी और मनोज पांडे जैसे नेता बागी हुए। इसके बाद राज्यसभा चुनाव में आधा दर्जन विधायकों ने क्रॉस वोटिंग कर दी। akhilesh Yadav इन झटकों से उबर भी नहीं पाए कि अब असदुद्दीन ओवैसी की party A I M I am ने उन्हें मुस्लिम वोटों में सेंधमारी करने की बड़ी धमकी दी है। ओवैसी की पार्टी ने लोकसभा चुनाव में akhilesh Yadav से समझौते की इच्छा जताते हुए पांच सीटों की डिमांड कर दी है। akhilesh Yadav को ये धमकी भी दी गई है कि अगर उन्होंने एम I am से समझौता कर उसे पांच सीटें नहीं दी तो असदुद्दीन ओवैसी यूपी में न सिर्फ खुद सीट से चुनाव लड़ेंगे बल्कि मुस्लिम बाहुल पच्चीस दूसरी सीटों पर अपने उम्मीदवार भी उतारेंगे। किसानों के प्रदर्शन के दौरान खनौरी बॉर्डर पर एक युवक शुभकरण सिंह की मौत के सात दिन बाद पंजाब पुलिस ने बुधवार को हत्या का केस दर्ज किया है। पंजाब पुलिस ने सी आर पी सी की धारा तीन सौ दो के तहत यह केस दर्ज किया है। यह केस अभी अज्ञात लोगों पर दर्ज किया गया है। बता दें, इक्कीस साल के शुभकरण सिंह भटिंडा के रहने वाले थे। इक्कीस फरवरी को किसानों के आंदोलन के दौरान उनकी मौत हुई थी। बीजेपी के वरिष्ठ नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा है कि पीएमओ ने RSS के फ्रंट भारतीय किसान संघ के उस बयान की मीडिया कवरेज को दबा दिया जिसमें भारतीय किसान संघ ने मोदी सरकार की कृषि नीति की आलोचना की थी और कहा था कि मोदी सरकार किसानों के मुद्दों पर कोई ध्यान नहीं दे रही है और यह खेदजनक है। स्वामी ने कहा कि मोदी के लिए जागने का समय है।
पार्टी सूत्रों ने कहा कि Samajwadi party प्रमुख akhilesh Yadav के पांच साल पहले दर्ज अवैध खनन मामले में पूछताछ के लिए गुरुवार को सी बी आई के सामने पेश होने की संभावना नहीं है, जिसमें वो गवाह हैं। समाचार एजेंसी पी टी आई ने सूत्रों के हवाले से बताया कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री का यहां पार्टी कार्यालय में पी डी ए की बैठक में शामिल होने का कार्यक्रम है और अब तक उनकी कहीं जाने की कोई योजना नहीं है। डी डी ए ने उत्तराखंड टनल में फंसे इकतालीस लोगों की जान बचाने वाली रैट माइनर्स दल के सदस्य वकील हसन के घर को अवैध बताकर तोड़ दिया। वकील हसन और उनके साथी मुन्ना कुरैशी ने जब डी डी ए की कार्रवाई का विरोध किया तो पुलिस उन दोनों को उठाकर थाने ले गई। आरोप है कि पुलिस ने उन्हें रात आठ बजे थाने से छोड़ा, तब तक उनका पूरा मकान ध्वस्त किया जा चुका था। रैट होल माइनर वकील हसन का कहना है कि डी डी ए प्रशासन ने बिना किसी नोटिस के उनके घर को ढहा दिया। उनका कहना है कि मैंने दो हज़ार तेरह में ये मकान खरीदा था, मकान की रजिस्ट्री उन्नीस सौ सत्तासी की है, लेकिन फिर भी प्रशासन ने उनका मकान ढहा दिया। वकील हसन का कहना है कि इस पूरी कॉलोनी में डी डी ए ने सिर्फ मेरा मकान ही तोड़ा है। इसकी वजह यह है कि वो लगातार मुझसे पैसों की मांग कर रहे थे। एक बार तो मैं पैसे दे चुका था, लेकिन अब मेरे पास पैसे नहीं थे, इस वजह से उन्होंने मेरा मकान तोड़ दिया। पुरानी पेंशन की बहाली की मांग को लेकर देशव्यापी अनिश्चितकालीन हड़ताल होने वाला है। पुरानी पेंशन बहाली को लेकर इस बार रेलवे से लेकर राज्य और केंद्र सरकार के कर्मचारी हड़ताल पर जाने वाले हैं। इन कर्मचारियों ने एक मई से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का ऐलान किया है। एक मई से होने वाली अनिश्चितकालीन हड़ताल की वजह है ये कर्मचारी वर्तमान राष्ट्रीय पेंशन योजना के स्थान पर पुरानी पेंशन योजना की बहाली की मांग कर रहे हैं। कर्नाटक में पाकिस्तान समर्थक नारे लगाए जाने और कांग्रेस नेता बी के हरिप्रसाद के बयान पर विवाद खड़ा हो गया है। बी जे पी ने हरिप्रसाद के बयान की कड़े शब्दों में आलोचना की है। वहीं मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने आरोप सही पाए जाने पर जांच की बात कही है। इस बीच बी के हरिप्रसाद ने कहा है कि मैंने कहा था पाकिस्तान हमारा पड़ोसी राज्य है, ये बी जे पी के लिए दुश्मन राज्य हो सकता है। अगर ये दुश्मन राज्य है तो बी जे पी पाकिस्तान के साथ सभी तरह के व्यापार क्यों करती है? उन्हें पाकिस्तान को दुश्मन देश के रूप में घोषित करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे एक विशेष अधिकार प्राप्त विधेयक लाना होगा उन चैनलों के खिलाफ जिन्होंने मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है। मैं अपने बयान पर कायम हूं।
अब तक की सुर्खियों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।